ग्लोइंग स्किन पाने की इच्छा है तो घर पर बनाकर लगा लीजिए ये Face पैक्स। ऐसा निखार नज़र आएगा कि आपको भी नहीं होगा यकीन। सो हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। वेल, त्वचा की सही देखभाल ना की जाए तो स्किन बेजान और रूखी सूखी नजर आने लगती है। ऐसे में बेहद ज़रूरी है कि स्किन की सही देखरेख की जाए। पार्लर में जाएँगी तो आपको निखार मिले ना मिले, लेकिन लंबा चौड़ा बिल ज़रूर मिल जाएगा। तो छोड़िए पार्लर के चक्कर लगाना और घर पर खुद ही बना लीजिए आसानी से तैयार हो जाने वाले ये Face पैक्स। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ऐसे ही दो Face पैक्स जिसे लगा करके आप अपनी स्किन में नेचुरल ग्लो पा सकती हैं और आपकी स्किन बिल्कुल बेदाग निखर जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इन दो रेमेडीज़ को बनाना। टी फेस मास्क बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ग्रीन टी की ज़रूरत है। तो एक चम्मच आपको ग्रीन टी पाउडर यहाँ पे लेना है। अगर आपके पास ग्रीन टी लीव्स हैं तो उसको भी आप पाउडर फॉर्म में बना सकते हैं मिक्सी में पीस करके एंड उसे स्ट्रेन करके निकाल लेंगे तो पाउडर फॉर्म में आपका ग्रीन टी पाउडर रेडी हो जाएगा। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है दही। दो चम्मच आपको इसमें दही ऐड करनी है। और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ग्रीन टी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जो चेहरे की स्किन को साफ करने के साथ ही बाहरी और अंदरूनी दोनों रूप से बेहतर करती है। ये आपके स्किन के पोर्स को भी साफ करती है। अगर धूल मिट्टी गंदगी आपके पोर्स में इकट्ठा हो गई है तो उसे बाहर निकालने का भी काम करती है। इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। मेक श्योर रहें कि आपका जो पेस्ट है वो बिल्कुल अच्छे से फाइनली पेस्ट बन गया है, इसमें कोई भी लम्स ना हो। तो यहाँ पे बस दो चीज़ से आपको ये फेस मास्क रेडी करना है और अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे एंड इस मास्क को अपने ओवरऑल चेहरे पे अप्लाई करना है। पंद्रह मिनट के लिए आपको रखना है अपने चेहरे पे। ड्राई होने के बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। इसे आपको वीक में थ्री टाइम यूज़ करना है। आप चाहें तो इसे रेगुलर भी यूज़ कर सकती हैं अपने स्किन को ग्लो लाने के लिए, अपनी स्किन को बेदाग और निखरा बनाने के लिए। तो अब बढ़ते हैं सेकेंड रेमेडी की तरफ। इसके लिए आपको यहाँ पे लेना है पपाया पाउडर या फिर फ्रेश पपाया जो गूदा होता है, वो भी आप ले सकते हैं, यानी इसका पल्प भी ले सकते हैं। अगर आपके घर में फ्रेश पपाया फ्रूट रखा हुआ है तो आप इसका पल्प भी ले सकते हैं। अदरवाइज़ पाउडर है तो आप इसे एक चम्मच के करीब इस पाउडर को ऐड करेंगे। Papaya vitamin C, vitamin E properties से भरपूर होता है। ये आपके स्किन कॉम्प्लेक्शन को लाइट करता है, आपकी स्किन के डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन को भी दूर करता है और आपकी स्किन के ग्लोनेस को और ज़्यादा इन्हेंस करता है। इसका पेस्ट बनाने के लिए आपको यहाँ पे लेना है हनी यानी कि शहद। पपाया आपकी स्किन के डेड सेल्स को दूर करती है और उसे अच्छी तरीके से क्लींस करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। आपको इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं या फिर कच्चा दूध भी ऐड कर सकती हैं। इस फेस मास्क को आपको अपने साफ सुथरे धुले हुए चेहरे पे अप्लाई करना है। 15 से 20 मिनट लगा के रखें अपने चेहरे पे एंड इसके बाद धो लें। चेहरे को निखारने के लिए एंड अगर आपकी स्किन ऑयली है तो ये सबसे बेस्ट फेस मास्क है आपके लिए। फर्स्ट यूज़ में ही आपकी स्किन में एक अच्छा सा निखार देखने को मिलेगा, एक अच्छा सा ग्लो आपको देखने का मिलेगा अपने फेस पे इस फेस मास्क को अप्लाई करने के बाद। ये नेचुरली आपकी स्किन कॉम्प्लेक्शन को लाइटन करेगी और आपके स्किन के जो दाग धब्बे हैं उसको भी दूर करेगी। साथ ही आपके स्किन में मॉइस्चराइज की बिल्कुल भी कमी नहीं होने देगी, क्योंकि ठंडियाँ स्टार्ट हो गई है और हमारी स्किन रूखी सूखी हो जाती है, फट जाती है, जिससे कि ये बिल्कुल ही दूर कर देगी, क्योंकि इसमें है हनी और हनी आपके स्किन को डीपली मॉइस्चराइज भी करती है। आप इसे डेली भी अप्लाई कर सकते हैं और अल्टरनेट डे पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दो फेस पैक बनाइए और अपने चेहरे पे लगाइए, अपने स्किन को बेदाग निखरी बनाइए। आज की ये दोनों रेमेडी आपको कैसी लगी, ये दोनों फेस पैक आपको कैसे लगे, नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर रेमेडी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care, अपना ध्यान रखिए।